दोस्तों, Stock Market एक ऐसा मिस्ट्री है अपने आप में, या फिर एक ऐसा पजल है ना जिसको सॉल्व करने के लिए लाखों लोग लगे हुए हैं market में, कि बस हमें कोई ऐसा चीज़ मिल जाए जिससे हम market के मोमेंटम को पता लगा ले कि कहाँ पे एंट्री करना होता है एंड कहाँ पे एग्जिट करना होता है। एंड आप सभी लोगों को पता है, अगर आप इस मिस्ट्री को सॉल्व कर लेते हैं ना तो इस market से आप कितना ज़्यादा पैसा ले सकते हैं। सो यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को कुछ ऐसे गाइडेंस में देने वाला हूँ जिससे आप लोग काफ़ी हद तक एक सही ट्रैक में बने रह सकते हैं। एंड ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्या है ना, लोग Stock Market के मिस्ट्री एंड पजल्स को सॉल्व करने में इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं ना कि दो तीन साल कब निकल जाता है उनको पता नहीं लगता है। एंड एंड में जब वो दो तीन साल देने के बाद उनको लगता है कि नहीं, मैंने तो कुछ सीखा ही नहीं market में, मेरे से हो ही नहीं रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि उसका ट्रैक ही गलत था। सो इसीलिए आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आप लोगों को Stock Market के कुछ ट्रैक्स के बारे में बताना चाहूँगा कि कौन से ऐसे ट्रैक्स हैं जिनको पकड़ के आप एक सही लाइन में ड्राइव कर सकते हैं, एजुकेशन ले सकते हैं market के साथ। एंड आप लोगों को पता ही है, मेरा जो चैनल है the indian trader, स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को एजुकेशन कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ। हर एक चीज़ जितना भी मैंने आप लोगों को नॉलेज दिया है, चाहे वो live trade का नॉलेज हो, everything knowledge and educational base होता है, जहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ सिखाने का ट्राई करता हूँ। सो आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आप लोगों को ट्रैक के बारे में बात करूंगा कि Stock Market में आप आए हैं, आप काम कर रहे हैं, अभी आपको क्या करना चाहिए या फिर आप किन चीज़ों पर ध्यान दे सकते हैं ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो एंड आप एक सही ट्रैक में बने रह पाए। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को market के कुछ क्राइटेरिया के बारे में समझना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये अभी हम लोग के सामने में लाइव चार्ट ओपन है। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा, अपने आप में ये मैच्योरिटी लानी पड़ेगी कि सर market जो है ना वो बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है, मतलब एक एक दिन में market बहुत ज़्यादा फॉल कर देता है। सो यहाँ पे हाई चांसेस होते हैं कि आपका पैसा यहाँ पे टूट जाए। अगर आपने कुछ भी गलती करी ना तो आपका पैसा यहाँ पे टूटने का हाई चांसेस होता है। सबसे पहले ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि market में आप कुछ भी यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जिसको market रिस्पेक्ट करती है उन्हीं सब टूल्स का हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। एंड मेरा जो चैनल है ना, यहाँ पे मैं आप लोगों को टेक्निकल एनालिसिस के बारे में सिखाता हूँ, समझाता हूँ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस एंड नॉलेज देने का आप लोगों को मैं ट्राई करता हूँ। तो यहाँ पे Stock Market में ना कुछ बातों का हमें ध्यान रखना होता है जो लोग इग्नोर कर देते हैं ना, एंड उनका क्या होता है, मनी के साथ साथ टाइम भी वेस्ट हो जाता है, पैसा भी टूट जाता है एंड टाइम भी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। एंड बाद में उनको समझ में आता है कि सर ये फील्ड मेरे लिए नहीं था, मैंने गलत फील्ड चुना। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पॉइंट नंबर वन ये चीज़ इंश्योर कर लेना है कि सर market बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है, market एक एक दिन में बहुत बड़ा बड़ा फॉल एंड बहुत बड़ा बड़ा गैप अप गैप डाउन लगाता है। ये चीज़ आप लोगों को समझना पड़ेगा। आप कहीं से भी कोई भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके, कोई भी टूल का यूज़ करके कुछ भी आप यहाँ पे ब्लाइंडली नहीं कर सकते हैं। प्रॉपर आपके पास एविडेंस होना चाहिए। यहाँ पे कैंडलस्टिक मेंशन है, market का स्माइली है, market का करंट सेंटीमेंट है, हर एक चीज़ एवरीथिंग जो market ने हम लोगों को सिखाया आज तक, वही चीज़ मैं आप लोगों को सिखाने का ट्राई कर रहा हूँ। तो पॉइंट नंबर वन, ये चीज़ का ध्यान जरूर रखिएगा कि market सर यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी क्रिएट करता है, वॉलेटाइल होता है market. इसीलिए अगर आप कुछ भी डिसीजन ले रहे हैं ना, सोच समझ के लीजिएगा, ध्यान रखिएगा हमेशा market वॉलेटाइल होता है। सो अगर आप कुछ भी यहाँ पे काम कीजिएगा प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ। ओके, पॉइंट नंबर टू, यहाँ पे पॉइंट नंबर टू हम लोगों से ये कहता है रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन। मतलब एक होता है रियलिटी में कैलकुलेशन करना, एनालाइज करना, प्रॉफिट मैनेजमेंट करना, एंड एक होता है एक्सपेक्टेशन। अब एक्सपेक्टेशन का मतलब क्या होता है, देखिए ट्रेड दो टाइप का होता है, एक होता है रैंडम ट्रेड, दूसरा होता है कैलकुलेशन बेस्ड। रैंडम ट्रेड में आपकी विनिंग की प्रोबेबिलिटी थर्टी परसेंट हो जाएगी, जहां पे अगर आप कोई कैलकुलेशन निकाल रहे हैं ना जिसको market रिस्पेक्ट करती है, वहां पे सेवेंटी परसेंट टाइम हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नहीं है सर, ना ही यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि market में एक सर्टन प्रोबेबिलिटी चलता है। ओके, इसीलिए ये बात आप लोग को समझना पड़ेगा कि सर आप लोग market में आए हैं, जो भी कैलकुलेशन कर रहे हैं वो यहाँ पे रियलिटी बेस होना चाहिए। अब मैं बात करूँ एक्सपेक्टेशन क्या होता है। एक्सपेक्टेशन का मतलब होता है market ने इतना मोमेंटम दे दिया, काश मैं यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन पर ट्रेड कर लेता तो शायद मैं इतना मोमेंटम, कम से कम इतना तो मैं ले लेता ना। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ ना परसेंटेज वाइज, ठीक है, परसेंटेज वाइज अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है सर, ये तीन सौ पॉइंट हो रहा है, जो कि हर दिन आप नहीं ले सकते हैं। इसीलिए आपको ना रियलिटी पे आना पड़ेगा। अगर आप कोई भी एंट्री का यहाँ पे प्लानिंग कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले हम लोग के पास एक टूल अवेलेबल है जिसे हमेशा आपको यूज़ करना है, एंड उसका नाम है short position and long position. इसमें क्या बेनिफिट होता है, ये हम लोगों को आर आर रेशियो प्रोवाइड कर देता है। जैसे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ना, तो ये देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक स्टॉप लॉस दे दिया, एक यहाँ पे हम लोगों को आर आर रेशियो दे दिया। तो यहाँ पे क्या होगा ना, ये टूल से आपको ये अंदाजा लगेगा कि क्लोज्ड पी एन एल में आप यहाँ पे तीन सौ पॉइंट ले रहे हैं, रिस्क रिवॉर्ड में आपका वन इस टू वन आ रहा है, मतलब लॉस आप जितना देंगे उतना ही आप प्रॉफिट करेंगे। तो यहाँ पे आप ऐसे करके कैलकुलेशन निकाल सकते हैं कि नहीं मैं इतना बड़ा प्रॉफिट मैं नहीं ले पाऊंगा, market हर दिन उतना प्रॉफिट देता नहीं है, एक कैलकुलेशन बेस मुझे प्रॉफिट लेना है, इतना प्रॉफिट मैं लूंगा। तो अगर आप इतना प्रॉफिट लेते हैं ना, तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस को छोटा करना पड़ेगा सर थोड़ा बहुत, ये देखिए इसको वन करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट फाइव एट है ना, इसको आपको सर यहाँ पे वन करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे जैसे आप इसको वन कर देंगे ना, तो यहाँ पे इसका मतलब ये होता है आप यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं, आपका स्टॉप लॉस ये है, आपका रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से कैलकुलेशन ये है, यहाँ पे आपको निकलना है, या फिर थोड़ा जल्दी भी आप निकल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एंड यहाँ पे लोग गलती क्या करते हैं ना, लोग एक्सपेक्टेशन को पकड़ लेते हैं। लोग सोचते हैं कि अच्छा मैं अगर यहाँ पे एंट्री कर लेता तो इतना मोमेंटम मैं कैच कर लेता बहुत ईजीली। अगर मैं इतना मोमेंटम कैच करता हूँ पर डे के हिसाब से तो दो दिन, तीन दिन, चार दिन या फिर एक हफ्ते में मैं इतना पैसा कमाऊंगा, एक महीने में मैं इतना पैसा कमाऊंगा, एक साल में मेरे पास बहुत ज़्यादा करोड़ों में पैसा रहेगा। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं सेंसेबल नहीं है। आपको अपने आप में मैच्योरिटी लानी पड़ेगी, market को समझना पड़ेगा कि market है क्या, काम होता कैसे है, किन किन चीज़ों को हमें फॉलो करना है एंड कैसे फॉलो करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग को ध्यान रखना है सर, market बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है, ध्यान से काम करना है। दूसरा हो गया हम लोग का रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन। market चाहे जितना भी गिर जाए, market यहाँ पे एक दिन में 500 पॉइंट, 1000 पॉइंट market गिर ही सकता है, आप नहीं रोक पाएंगे market को। एंड आप market को ऑपरेट नहीं कर रहे, ना ही मैं कर रहा हूँ। हम लोग तो बस एक प्रोबेबिलिटी, एक सर्टन कैलकुलेशन निकाल रहे हैं कुछ टेक्निकल टूल के थ्रू, जिसे हम लोग टेक्निकल एनालिसिस कहते हैं एंड इसी को हम लोग प्राइस एक्शन कंसेप्ट भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे दो बातों का ध्यान आप जरूर रख लीजिएगा, जिससे आपका जो ट्रैक है ना, जिस ट्रैक पे आप अभी चल रहे हैं वो ट्रैक आपका एकदम क्लियर हो, ठीक है। क्योंकि आपकी सर एक जर्नी स्टार्ट हो रही है Stock Market में, आप आए हैं काम करने के लिए, है ना। ब्लाइंडली तो आप काम नहीं कर पाएंगे या फिर तुक्का तो आप लगा नहीं पाएंगे। एक आप अपना ट्रैक बना रहे हैं, ठीक है, वो ट्रैक का जो दिशा है ना वो सक्सेसफुल ट्रेडर की तरफ में जाना चाहिए। एंड यहाँ पे ऐसे बहुत सारे ट्रैक होते हैं जो आपको गलत रूट में लेके जाएंगे, जैसे रिकमेंडेशन हो गए, call put buy sell recommendation हो गए जो बंदा आपको दे रहा है, वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं सही ट्रैक नहीं होता है Stock Market में, ठीक है। इन सब चीज़ों से आपको बचना है हमेशा। सो यहाँ पे आपको रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन में आना पड़ेगा। एंड एक और बात मैं यहाँ पे इंक्लूड करना चाहूँगा, किसी भी यूट्यूब वीडियो को देख के, किसी के भी प्रॉफिट को देख के आप जज नहीं कर पाएंगे कि उतना आप भी कर लेंगे, ठीक है। उसका एक्सपीरियंस है, उसके पास बहुत बड़ा फंड है, कैपिटल है बहुत ज़्यादा, इसीलिए उतना बड़ा प्रॉफिट कर रहे हैं। किसी के लिए यहाँ पे हज़ार रुपये बहुत ज़्यादा है तो किसी के लिए एक लाख रुपए बहुत कम है। सबके पास अपना अपना पैसा होता है। अब यहाँ पे थर्ड नंबर पॉइंट मैं इंक्लूड कर रहा हूँ जिसका नाम है लर्निंग। अब ये लर्निंग का मतलब क्या होगा? देखिए, लर्निंग दो टाइप का होता है। एक होगा हम लोगों का प्री रिकॉर्डेड वीडियोस लर्निंग, जो मैं आपको दूंगा, जो मैं आप लोगों को देते हुए आ रहा हूँ यूट्यूब में फ्री में। दूसरा होगा Live Market लर्निंग, ठीक है। समझना होगा आपको कि दो टाइप का लर्निंग market में होता है अगर आपको market को रियल में सीखना है तो प्रैक्टिकली। एक होता है हम लोगों का वीडियोस देख के सीखना, जो वीडियो आपको कोई और बंदा दे रहा है, कहीं पर भी कुछ नॉलेज है तो वो वीडियो देख के आप सीख सकते हैं। दूसरा, Live Market के साथ, Live Market के साथ आपको सीखना पड़ेगा। अब यहाँ पे हम लोग Live Market के साथ कैसे सीखेंगे, तो इसके लिए आपको कुछ टेक्निकल एनालिसिस सीखना पड़ेगा कि टेक्निकल एनालिसिस क्या होता है, प्राइस एक्शन क्या होता है। market में होने वाले सभी टूल जो market के प्राइस को डिफाइन करने में, आइडेंटिफाई करने में हमें हेल्प करते हैं, उसे हम लोग प्राइस एक्शन कहते हैं, जिसमें आपका ट्रेंड लाइन आएगा, जिससे हम लोग चैनल्स बना सकते हैं market में, आइडेंटिफाई कर सकते हैं ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन को, कैंडल्स के स्माइली को हम लोग समझ सकते हैं। एंड यहाँ पे कैंडल्स के स्माइली आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे बता देती है जो चीज़ आपको Live Market में सीखना पड़ेगा। एंड बहुत सारे ऐसे पैटर्न्स होते हैं जो यहाँ पे बेरिश एंड बुलिश होते हैं, जहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट हो सकते हैं। तो ये सभी नॉलेज जो मतलब टेक्निकल एनालिसिस के अंदर में आती है, जिसमें मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। ये पॉइंट्स अगर आप नोट डाउन कर लेंगे ना तो आपका ईजी हो जाएगा। जैसे यहाँ पे trend line plus chart patterns, okay. Point number two में आएगा आपका candlesticks emotions, okay. Point number third में आपका आ जाएगा यहाँ पे मार्केट सेंटीमेंट, ओके, कि अभी market का सेंटीमेंट क्या है, इस वक्त अभी market क्या कर रही है। जैसे आपको अभी दिख रहा होगा कि सर market का यहाँ पे ओवरऑल जो सिनेरियो है ना वो एक साइड वे में है, ओके। बाकी मैंने आप लोगों को ऑलरेडी वीडियो में सिखा रखा है कि कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट्स अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। Trend line, chart pattern, candlesticks and emotions, market sentiment and use होने वाले कुछ टूल्स, फिबोनाची टूल्स हो गए हम लोगों का, जो यहाँ से आप ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है एफ आई बी रिट्रेसमेंट, जिसे हम लोग low to high, high to low mark करके एक एज अ पर्टिकुलर रेशियो निकाल सकते हैं कि market इतना मोमेंटम किया है। मतलब जो जो टेक्निकल एनालिसिस के अंदर में आते हैं उन सभी चीज़ों को आप सीख के Live Market के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी देखिए market फॉल कर रहा है, मतलब हमें दिख रहा है ना market कितना ज़्यादा वोलेटाइल है। तो कभी भी ये नहीं सोचना कि हाँ इतना ज़्यादा market फॉल कर गया, अब मैं यहाँ पे एंट्री कर लेता हूँ और कितना गिरेगा, तो अब ये बहुत अच्छा जगह है एंट्री करने का, अब मैं यहाँ पे एंट्री कर लेता हूँ। तो ये कहीं ना कहीं सही चीज़ नहीं हुआ ना सर। यहाँ पे आपको आपका मन का बात को नहीं सुनना है, जो आपका कैलकुलेशन बोलेगा वही करना है। कैलकुलेशन के बेस पे आपका एंट्री बन रहा है, नहीं बन रहा है, नहीं करना है एंट्री। इसलिए मैंने आप लोगों को यहाँ पे सेकंड नंबर पॉइंट को इंक्लूड किया, reality versus expectation, okay. So यहाँ पे मैंने आप लोगों को point number one, point number two and point number three के बारे में बात किया, जिसमें पॉइंट वन में मैंने आप लोगों को बोला कि market बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है, ये चीज़ आप लोगों को समझना है। दूसरा हो गया हम लोगों का रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन, इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एंड तीसरा हो गया आपका लर्निंग। लर्निंग का जो ट्रैक होगा ना वो एकदम प्रॉपर दिशा में आपका होना चाहिए। जो चीज़ market में काम करता है उसी चीज़ को आपको यहाँ पे इंप्लीमेंट करना है, अप्लाई करना है। तो इस छोटे से वीडियो में कुछ पॉइंट्स के बारे में मैंने आप लोगों के साथ बात किया। अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आप लाइफ में बहुत अच्छा ग्रो कर सकते हैं। एंड एक सिंगल वीडियो में तो हर चीज़ कवर नहीं होगा, तो मैं क्या करूंगा ना, थर्ड नंबर पॉइंट आप लोगों के लिए मैंने बोला ना लर्निंग, तो वहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस में किए जाने वाले हर एक चीज़ जो हम लोग यूज़ करते हैं चार्ट पैटर्न के लिए, हर एक चीज़ का एक सेपरेट वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा, जिससे आप उसको देख के Live Market के साथ लर्निंग कर सके। ओके, सो आज के इस वीडियो को हम लोग ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, नेक्स्ट वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगा, उसमें टेक्निकल एनालिसिस कैसे करना है हम लोगों को with trend line, chart pattern, market behaviour, Fibonacci calculation, candlestick smiley, stop loss, target, proper एक सीरीज मैं आप लोगों के लिए बनाने का ट्राई कर रहा हूँ एक वीडियो में, एक और जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें। सो आई होप आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, जो कंटेंट मैंने आप लोगों को दिया। वैसे ये था तो बहुत बेसिक, बट जिन लोगों को ये नहीं पता था ना उनको ये पता लग गया, इसलिए अपना ट्रैक को सही रखिए। So thank you so much for watching this video. Video अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, nice day, take care.